Good afternoon class civil third year. आज हम आरबीटी का आपका नया टॉपिक पढ़ेंगे कोरोजन ऑफ रेल्स। जैसे कि हमने पिछले में भी डिस्क्राइब करा था कि रेल का संरक्षण, संसारण, ठीक है। तो अब ये आपने पहले भी पढ़ रखा है कि ये टॉपिक शायद हमने, तो इसमें यह था कि क्या हो जाता है, धीरे धीरे रेल के खंड कम होने लग जाते हैं और उसमें फटीग आने लग जाता है, उसकी सामर्थ्य कम होने लग जाती है, ठीक है। इसके बाद जो नया टॉपिक है हमारा वो है रेलों का घिसना, वेयर ऑफ रेल्स, जिसे इंग्लिश में वेयर ऑफ रेल्स कहते हैं। तो ये क्या होता है, अत्यधिक जब ज़्यादा से ज़्यादा भार किसमें, जो ऊपर रेल चल रही है उसका ट्रेन का जिसमें पटरी में आने लगता है, तो उसकी जो अपर सरफेस है वो घिस जाती है। तो इसे ही क्या कहा, इसे निघर्षण कहा भी कहते हैं, ठीक है। तो घिसने से रेल की अपना एक स्टैंडर्ड साइज़ जो होती है वो खो देती है, जिसे हम मानक माप कहते हैं, और ये एक काफ़ी फिर एक्सीडेंटल हो जाती है। तो इससे इसको तब रेलों को बदलना अनिवार्य हो जाता है या इसको चेंज करना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार से होता है। रेलों के सीट्स ऊपर से घिस जाना, जब जैसा कि आप इस नीचे वाले डायग्राम में देख रहे हैं कि इसका अपर पार्ट घिस चुका है, ठीक है, या रेलों के साइड्स घिस जाना, या रेलों के किनारे किनारे के घिस, जो आपका ट्रैक है उसका किनारे घिस जाना। तो ये तीन साइड टाइप्स होता है। इन तीन तीनों चीज़ों को यहाँ पर डिस्क्राइब करा गया है, ठीक है। अब इनके बचाव और उपाय भी दिए गए हैं कि किस तरीके से इनसे हम बच सकते हैं। अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है फेलियर, फेलियर ऑफ रेल्स, ठीक है। रेल के क्या-क्या फेलियर्स हैं, तो क्या-क्या फेलियर्स होते हैं। पहला है इनहेरेंट डिफेक्ट, जिसे हम कहते हैं अंतर्निहित विफलता। दूसरा है अत्यधिक संक्षारण, मतलब कि एक्सेसिव कोरोजन। तीसरा है वेल्ड जोड़ में दोष, डिफेक्ट इन वेल्ड जॉइंट। चौथा है जोड़ में खराब अनुसरण, ठीक है, ये poor maintenance of the joint. ये सारे के सारे हमने डायग्राम की मदद से दिखाए गए हैं कि कैसे ये सारे फेलियर्स होते हैं, ठीक है। पांचवा है रेल पथ में खराब अनुरक्षण, maintenance of poor maintenance of track, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका है types of failure. Types of failure में आता है क्रश्ड हेड, मतलब कि जो हमारा शीर्ष है वो क्या हो जाए, क्रश्ड हो जाए या टूट जाए छोटे-छोटे भागों में। विभाजित शीर्ष, जिसे हम कहते हैं स्प्लिट हेड्स, इसमें क्या होता है, रेल के शीर्ष में रेल के सिरे पर दरार पड़ जाने से ये दो भाग में विभाजित हो जाता है, मतलब कि स्प्लिट हो जाता है। तीसरा है एंगुलर और स्क्वायर क्रैक्स, जिसे कहते हैं कोणीय तथा समकोणीय दरारें, ये आड़ी तिरछी दरारों में टूट जाता है। और विभाजित वेब, जिसे हम कहते हैं स्प्लिट वेब, ठीक है, ये है विभाजित सीट जो जितने भी इसके अपर पार्ट होते हैं वो दरार पड़ जाती है और यह दरार रेल्स के हेड में होती है, तो इसे हम कहते हैं। इसके बाद क्षैतिज फटन या दरार, ये भी हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टली होती है ये सारी चीज़ें, ठीक है इसमें। और नेक्स्ट है अनुप्रस्थ दरार, जिसे हम ट्रांसवर्स फिशर कहते हैं। यह विफलता रेल के शीर्ष में छिद्र या दरार उत्पन्न अनुप्रस्थ दिशा में पड़ जाने के कारण आती है। यह दरार रेल में तो बिंदु के प्रारंभ के करके समुच्चय रेखा के भांति पुनः इस बिंदु पर आके मिल जाती है। यह दोष निर्माण प्रक्रिया के कारण आता है, ठीक है। जब इसका हम कंस्ट्रक्शन कर रहे होते हैं उसी समय ये अनुप्रस्थ दरार उसमें आ जाती है। तो इसके बाद नया टॉपिक है आपका कोनिंग ऑफ व्हील्स, हिंदी में कहते हैं पहिए का स्वीकरण। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मेनली इससे क्वेश्चन ज़रूर बनता है पेपर में और आगे भी ये टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। कोनिंग ऑफ व्हील्स किसे कहते हैं, तो इसमें जैसा कि समझाया गया है कि जो रेल के फ्लेंज में बार बार क्या होता है, फ्रिक्शन होता है या रगड़ को रोकने के लिए फ्लेंजों के बीच में क्या लगाया जाता है, किनारों पर कम गेज की कम दूरी रखी जाती है। यदि रिम सपाट रखे जाएं तो धुरी व पहिए का सरकन होगा और यदि और मतलब क्या हो जाएगा उसमें मतलब टूट फूट जाएंगे और ये सारी चीज़ें, तो इसलिए गेज ज़्यादा रखा जा कम रखी जाती है, ठीक है। तो इस प्रवृत्ति को रोकने के लिए वन इन ट्वेंटी मतलब वन इस टू ट्वेंटी के ढाल एक क्या दिया जाता है, स्लोप दिया जाता है, जिस जिसे क्या कहा जाता है, कोनिंग ऑफ व्हील्स कहा जाता है। तो यह रेल रेलगाड़ी के पहिए धुरी के साथ दृढ़तापूर्वक संबंध रखते हैं, जिससे धुरी पहियों के साथ घूमती है। तो ये कोनिंग ऑफ व्हील्स हो गया। इसके नेक्स्ट है हमारा हॉक्ड रेल, रेलों के नीचे मुड़ना। तो वो तिरछे होने से की बटरिंग क्रिया के कारण जब पहिए पटरी के किनारे या सिरों के पार करते हैं। अब जैसा आपने देखा होगा कि कहीं पर हल्का सा बैंड है ट्रेन ट्रैक में आपके, तो क्या होगा वहाँ पर जो पहिए हैं ट्रेन के वो उसके किनारे किनारे स्तर को छू मतलब छुएंगे, ठीक है। तो रेल एक तरफ को मुड़ जाती है, नीचे की तरफ को मुड़ जाती है। कभी-कभी गिट्टी की भराई ठीक प्रकार ना हो तो फिश प्लेट के ढीले होने के कारण भी नीचे की प्रवृत्ति को, इसी को हम क्या कहते हैं, हॉक्ड रेल कहते हैं, कि एक तरफ को मुड़ जाना, और इससे यात्रा करने वालों को काफ़ी असुविधा होती है। अब नेक्स्ट है हमारा रेल का व्याकुंचन, जिसे हम बकलिंग ऑफ रेल्स कहते हैं। ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है।
रेलपथ का अपना मूल स्थिति से विस्थापित होना ये रेल का व्याकुचन या बकलिंग कहेंगे उसे। यह रेल के अपर्याप्त प्रसार अंतराल गैप के कारण रेलों को मुड़ जाने के कारण होता है। यह जोड़ में अत्यधिक क्रीप या कसाव के मतलब जैसे टाइटनेस के कहते हैं या क्रीप कहते हैं के कारण भी हो सकता है। तो जो हमारा बकलिंग है वो निम्न स्थानों पर होता है, ये उसने नीचे समझा रखा है। इसके बाद आपके इंग्लिश के नोट्स हैं, तो इसके बाद के टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you class.